तो आज के लेक्चर में हम पढ़ने वाले हैं इनका नाम आपने सुना ओगा पहले शेल सब शेल और बिटल एंड कौंटर नंबर्स किया है ठेकिए बहुत डेटील में लेकिन हां एक बेसिक आडिया हम लेने वाले तक ही हमें electronic configuration जो हम लिखे तो उसमें हमें कोई परिशान ही नहीं हो इसलिए यहाँ पर शेल सब्शेल और बिटल्स के इनका थोड़ा एक बेसिक आईडियम आज की लेक्चर में लेने हो तो जैसे कि हमें पता है कि यह अल्रेडी काई पर देख चुग है कि जो सेंटर पार्ट होता ही कि पार्ट किया करता है नूकलास होता है उस नूकलास में प्र pior उपकलें नीट्रॉन होते है और उसके बहार यह अलग-अलग आप देख रहोंगे ब्रहожд gev राइंध क्या करते है तो यह जो आउट-साइट शेल्स होती है ठाक इनके अलग एनेर्जी होती हर एक शेल के अलग एनर्जी होती है उस particular energy level पे ही electron क्या करते है अब यह energy क्या होती है कैसे निकाले जाते है यह सब हम detail में atomic structure जब पढ़ेंगे उसमें हम बात करने बारे अभी है बात करें कि जो shell से यह कैसे इनको differentiate करेंगे कि यह shell पहली है कौन से दूसरी कैसे क्या प्रोला था इस यह nucleus होता है योगी लिखावा है revolving electron होता है जो shell के अंदर होता है उस shell के बारे में हम पहले start करने वाले उसके बात हम करने वाले है तो सबसे पहले अगर मैं बात करूँ shell और orbit तो अब आपको इतना तो idea लगी गया है कि जो shell यह orbit है ठीक है वो shell और orbit कैसा होता है circular होता है जैसा भी electron spherical बोलो या sorry spherical इसको मैं बोल सकता हूं circular shape में होता है जिसकंदे electron revolve करता है तो पूरा circular ना बना के मैं अभी यहाँ पे सिफ इस तरीके से बना रहा हूं कि positive charge लिखा है यह इसका मतलब है यह क्या है nucleus है इस nucleus के अंदर positive or neutral atom दोनों होगे तो मैंने सिफ यहा पूरा circular ना बना की मैंने बोला first shell है यह दूसरी शेल है यह तीसरी है यह चौती शेल है यह इस तरीके से तो इसमें आप देखोगे तो यह तो हो गया मेरे पास nucleus यह है मेरा nucleus इसके बाद जो remaining है वो क्या है मेरी अलग-अलग shells है तो तो इसके अगर मैं बात करूं अलग-अलग shells में तो यह है मेरी first shell यह है मेरी second shell यह 3rd यह 4th और यह 5th nucleus के पास में जो सबसे पहली शेल आई इसको मैंने number one दिया उससे जो दूर है उसको second फिर 3rd फिर 4th फिर 5th अब यहां देख सकतो उपर भी क्या लिखा है shell और sub shell तो कि shell और sub shell sorry shell और orbit तो कि shell और orbit सेमी चीज़े अलग-अलग है अगर मैं बात करूं अगर मैं बात करूं यहां पर अगर मैं कहता हूं कि shell है तो shell तो मैं इसको बोलूंगा क्या आपने सुनाओगा के शेल सबसे पहले जो नुकलेस के पास में होते हैं इसको के शेल बढ़ा जाते हैं फिर एल शेल फिर एम एन ओ पी क्यू आरेस टी इस तरीके से ओन सान बढ़ता जाते हैं तो यह जो है ना जो इसको बोला जाता है और अगर नंबर से अगर बोला जाता है किया और इसको बहुता है और यह दो और Q, R, T, इस तरीके से अगर रिप्रेजेंट कर रहा हूं, तो K से ही स्टाट होता है, यह A, B, C, D से या B, C, कही सी नहीं होता है, ठीक है, यह पूराना नॉमिनिक लेचर है, K से, जो सबसे पहली शहल को K नाम दिया गया है, ऐसा नहीं कि B, C, D कही से भी स्टाट कर दो, K के बाद हाँ, K के बाद जो अलफाबेट आता है, उसके अक्वर्डिंगों स्रिक्वेंस में चलेंगी K के बाद, L, फिर M, फिर N, O, P, Q, से, अगर मैं और्बिट के फॉर्म में लिख रहा हूं, अगर इस मैं बात करूँ, तो जो शेल है, इसको रेप्रेजेंट कहसे करते हैं, समॉल N से लिखके हम बताते हैं, अगर मैंने स्मॉल N इक्वर्स टू लिखा तो होगा हो ओ तो जो शेल नमबर बन, ओर इस तरीके से यह दूसरा सर्कल यह तीसरा उस तरीके से अब मैंने सिंफ एक पोर्शन दिखा है ताकि ज्यादा तो यह थो ही शेल की बाद शेल को बाद इतने हैं, लेसे और तो व्या रखना आपको क्या है, एक एक एन से कारते हैं, न से करते हैं, 1, 2, 3, 4, 5 भी बोल सकत शेल और और बिट का डिफरेंस क्या है वह मैं आपको समझे इसके बाद अगर हम आगे पर चले शेल और और बिट के बाद हम चले तो मैंने लिखा यहां पर सब शेल और सब और बिट के तो सब शेल और सब और बिट को समझ नहीं की जैसे शेल के आगे मैंने क्या लिगा है अपर सब लगा है वैसे और बिट के आगे यहां भी क्या लगा गया सब लगा गया शेल जैसे एल से रिप्रेजेंट होता है वैसे सब शेल या सब और बिट स्मॉल एल से रिप्रेजेंट अगर मैं कह रहा हूँ यहां पर क्या है यह नुकलियस है यह फर्स्ट शेल है फिर यह सेकंड शेल है यह फिर फोर्थ शेल है तो यह तो हुई शेल नंबर जिसमें मैं एंसे रिप्रेजेंट कर रहा हूं तो यह हो जाएगा यह हो यह फोरद शिया अऍदर इस पूरी जो सेर्खुलर शेल के अंदर एक पोर्शन अलग- अलग पार्ट होता है जहां पर इलक्टॉर्न होने की आप सबस्क्राइब थोड़ा से डेना में तो जुद्प है पहले जो शेल नंबर होगा उतनी ही उसमें सब शेल नंबर of sub-shell कितने होंगे तो जितने उसके अंदर shell हो तो मैं कहा रहा हूँ यहाँ पर shell number one है तो इसमें एक ही sub-shell होगी तो वो कौन से sub-shell होगी? S sub-shell. Shell number two है तो इसमें दो sub-shell होगी एक S और एक small P ठीक है? तीन sub-shell है तो S, P और D sub-shell चार shell number है तो इसमें चार sub-shell होगी S, P, D और F ठीक है? सभी small में लिखे जाते हैं, sub-shell को small letter से represent किया है अब कैसे बोलेंगे इसमें? तो मैं इस तरीके से बोलूँगा इसको किस तरीके से represent किया जाता है? तो यहाँ पर मैंने लिखा इसके अंदर first shell है और उसमें एक sub-shell है तो मैं ऐसे दिखाऊंगा इसको यह 1S लिखा जाता है इसका मतला भी यह shell number और उसका यह sub-shell first shell में यह कौन सी sub-shell है वो हमें बता जाता है तो 1S लिखा जाता है क्योंकि first shell में एक sub-shell होती है तो सिफ 1S लिखा है second shell के अंदर दो sub-shell होती है तो इसको हम इस तरीके से लिखते है 2S तो second shell के अंदर S sub-shell और second shell के अंदर P sub-shell तो 2S और 2P क्योंकि third shell के अंदर 3 sub-shell होती है तो इसको लिखा जाता है 3S, 3P और यहां पर क्या 3D इसी तरीके से fourth shell के अंदर 4 sub-shell होती है तो इनको और लिखा भी इस तरीके जाता है 4S, 4P, 4D और 4F इस तरीके से fifth भी हो सकता है, sixth भी हो सकता है, seventh shell भी हो सकती है तो S, P, D, F, G, H, I इस तरीके से चलता है तो पहले ही आपको एक चीज़ क्या थे हैं तक नहीं कि shell number जो होगा उसमें उतने ही number of sub-shell होगी तो यहाँ पर S है, तो अगर third भोलूँगा तो उसमें S से start करना है S, P, D, फिर fourth है तो S, P, D, F ठीके, majorly 4 ही use होती है वैसे जैसे हमने बोला कि KLMN, O, P, Q, R, S, T ठीके, जैसे shell number होते है वैसे ही S, P, D, F, G, H, I, J, K, L, F small letter में लिखते हैं तो वो भी sub-shell को represent करते हैं अब यहाँ पर बात हो रही ही कि sub-shell तो हमने बोल दिया S होता है, इसमें कितने होंगे वो बात कर लिए S, P, D होता है, यह होता है कि उसके हम बात करते हैं तो sub-shell और shell जो होता है sub-shell और shell जो होता है उसके अंदर वो बात करते हैं इनकी structure कैसा होता है तो structure के हम जब बात करेंगे structure के जब हम इसमें बात करेंगे उसमें हम यह देखना है अब यहाँ पर बात करते हैं दो, एक बात तो यह होगी कि यह L आगे आप टम और एक टम आगे यहाँ पर S, P, D तो L जो है ना यह सब शेल का जैसे शेल नंबर होता है ना 1, 2, 3, 4 वैसे ही सब शेल का भी एक नंबर भी होता है तो सब शेल का जो नंबर होता है वो L से हम रिप्रेजेंट करते हैं जो सब शेल का नंबर होता है उसको हम किस से represent करते हैं, L से represent करते हैं, तो L की अगर मैं value की बात करूँ, तो जो L की value है, यहाँ पर मैंने लिखा L और यहाँ पर मैं लिखा type of sub-shell यह अलग-अलग type होगे sub-shell, तो for example जैसे मैंने लिखा, L की value सबसे minimum जो होती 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 ही 0 किस sub-shell के लिए होती ही, तो S type के sub-shell के लिए होती ही, L की value होती ही 1, वो किस sub-shell के लिए होती ही, P type के लिए L की value होती ही 2, वो किस के लिए होती ही, D type के लिए, L की value होती ही 3, वो किस के लिए होती, F, इस तरीके अगर future में और element discover हुए तो हमें आगे और sub-shells की भी जूरत पड़ेगी लेकिन अभी हाल फिलाल और हमारे syllabus में जितना है और जितने अभी जूरत है हमें nature में तो SPDF से ही जूरत है तो L और SPDF में क्या difference अब थोड़ा basic idea लग गया हुगा L जैसे N एक number बताता है shell का वैसे ही L sub-shell का number बताता है मैं ऐसा भी बोल सकता हूं कि D sub-shell के लिए L की value क्या है तो मुझे ऐसा पता होना चाहिए 2 या मैं बोलता हूं कि L की value अगर 1 है तो कौन सा sub-shell है तो तो दोनों एक दूसरे के corresponding है यह आपको clear होने चाहिए तो L भी क्या बताता है यह numerical value बताता है हर एक sub-shell की अब चार टाइप के sub-shell हमें majorly पढ़ने होते है SP-DF और उसमें से भी shape जो है वो हम SP और D की पढ़ते हैं F की पढ़ते हैं तो अब हम आगे बात करते हैं इसके अंदर जो हमारे पास shape है तो shape of sub-shell की हम बात करते हैं तो पहला अगर मैं बात करूँ जो हमारे पास sub-shell है उसकी बात करता हूँ मैं S की तो first sub-shell हो मेरे पास है S, S sub-shell S sub-shell जो होता है उसका shape की अगर मैं बात करूँ तो इसका shape होता है spherical ते इसका जो shape होता है वो shape होता है S sub-shell का spherical shape होता है अब spherical बोले तो sphere आपने देखा होगा sphere मतलब कोई भी ball क्रिकेट बॉल ले लो फुटबॉल ले लो बास्केट बॉल लो जो भी वो sphere होता है तो अब paper में तो हम जिखा नहीं सकते तो यहां पर तो मैं simply एक circle बना रहा है तो इस तरहीके से spherical shape में होता है ध्यान रखना यह sphere है और sphere है तो मैं क्या बोलूँगा 3D circle होता है वह होता है 2D plane के अंदर तो यहां पर जो यह ज reader होते है इस लिए वो Sphere कहलाता है ठीक है पेपर पे बले ही हम यहां पर क्या दिखा रहे हैं पेपर पेपर तो 2D बना सकते हैं लेकिन होता कैसा है सपेरिकल होता है सरकल नहीं होता है को कि सरकल तो 2D है और Sphere कैसा होगा 3D यह शेप है किसका S-subshell का फिर हम बात करें सेकंड जो हमारे पास सब होती है फिशकर जो शेप होता है तोसे पोल से इस्का जो शेप होता है अब यह डंबल ऌसंशेप बडबल आपने देखो टिके जिम तो अकसर आपको देखने हो मिल जाती हैं तो जो डंबल्स होते हैं इस सेuriaнов तरीक है啊 हालंके में से बिल्खोर ब्राबर बना नहीं इस डंबल यह आते हैं तो यहां से सैंटर से पगड़ते एक लोग लोगीक डंबल 이제 है जैसे और जॉल्स नहीं है Dumble होंगे, इसमें 2D में थोड़ी होता है, 3D में होता है, फिर से ये जो Shape है Dumble, ये फिर से किसके अंदर है, 3D के अंदर होता है, 2D के अंदर नहीं होता है और जो 3rd, 3rd जो हमारा Subshal होता है, वो होता है D, D Subshal डी सब्शल की अगर मैं शेप की बात करूँ तो इसका शेप होता है डबल डंबल अब ये डबल डंबल क्या जाता है तो एक डंबल जैसे है वैसे दो ले लो तो वो क्या बन जाएगा डबल डंबल तो अगर मैंने बोला एक डंबल ये ये तो बना एक डंबल तो दूसरा डंबल क्या इस तरीके से तो ये एक डंबल ये और दूसरा डंबल ये तो ये डबल डंबल शेप का होता है फिर से मैं अगर इसमें बोलू तो ये भी किस के अंदर है 3D के अंदर है तो जितने भी हमार क्या तो हुआ है तो इसलिए जो सारे शेप है थे कि सारे जितने भी शेप होता है और यह डबल डंबल होता है यह भी ठीक होता है तो यह तो बात करी हमने SPD सब्षेल की एफ की अगर बात करूँ तो एफ सब्षेल जो होता है उसका ठीक है शेप जो होता बड़ा ही complicated होता है और complicated होने के साथ साथ हमें हमारे syllabus में इसका शेप और हमें नहीं पढ़ना होता है तो majorly आपको ध्यान क्या रखना है SPD शेप इनके ध्यान रखने एफ को हम सुनते जरूर है लेकिन उसमें शेप को हम नहीं पढ़ते है ठीक है फिर अब आगे बढ़े अगर इसमें शेल की बाद कर ली सब शेल की बाद कर ली फिर next हम आया और बिटल फिर से बोल रहा हूं पीछी हमने पढ़ाता है शेल और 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 बिटल तो और और बिटल में बहुत बढ़ा डिफ्रेंस होता और बिट एक शेल है जबकि और बिटल एक अलग चीजा अब और बिटल है क्या एक्च्वल में जो इलक्ट्रोन है वो एक शेल के अंदर भी नहीं होता है शेल के अंदर सब शेल के अंदर भी नहीं होता है उस सब शेल के अंदर एक और बिटल होता है उस एक तरीक से मैं बोल सकता हूँ कि यह एक address है electron को होने electron के मिलने गए तो मैं जैसे बोल रहा हूँ कि कोई भी atom होगा ठिक है उस atom के अंदर आपको क्या मिलेगा एक shell कम से कम एक shell तो होगी होगी उस shell के अंदर कही न कही पर एक sub shell minimum क्या होगी एक सब शेल तो होगी होगी ठीक है जैसे हमने बोला एक ही शेल है तो एक सब शेल तो होगी होगी ऐसे तो शेल एटम में शेल होगी शेल के अंदर सब शेल होती और सब शेल के अंदर क्या मिलेगा आपको orbital मिलेगा और इस shell को ही हम क्या बोलते हैं orbit भी बोलते हैं तो ये orbit अलग चीज़ है और ये orbital अलग चीज़ है तो atom के अंदर shell, shell के अंदर sub shell और sub shell के अंदर last mile में क्या मिलेगा? orbital और इस orbital के अंदर actual में electron मिलता है तो ये एक address है actually कि electron कहां पाया जाता है तो electronic configuration हमें address ही बताता है कौन से electron कहां मिलता है अब ये orbital है क्या? तो orbital की अगर मैं बात करूँ तो shell हमने बात कर ली sub shell की बात कर ली तो हर एक sub shell के अंदर orbital होते, कम से कम एक orbital होगा है तो पहले अगर मैं बात करूँ S sub shell की तो एक sub shell आपको पता है ये तो हमें देखी लिए है कि हर एक shell में S sub shell तो आई रहा है तो हर एक sub shell के अंदर S sub shell तो आई रहा है तो S sub shell के अंदर orbital कितना होगे S sub shell के अंदर orbital कितना होगे तो S sub shell की अगर मैं बात करूँ S sub shell के अंदर एक ही और्बिटल होता है ठीक है इसमें only one और्बिटल होगा अब एक और्बिटल होगा तो वो भी कैसा होगा पिर बात करते हूं पी सब्षेल की जो पी सब्षेल है उस पी सब्षेल के अंदर ये अपको ध्यान रखना ठीक है ठीक है ओर्बिटल होते हैं ठीक है जैसा मैंने बोला कि शैल होगा उसमें सब्षेल होगा सब्षेल के अंदर क्या होगा और्बिटल होगा तो sub shell, अगर S की बात करूँ, तो S sub shell में क्या, एक ही orbital होता है, P sub shell की, अगर मैं बात करूँ, तो P sub shell के नदर तीन orbital होती है, और सभी का shape तो कैसा होगा, जैसे इसका spherical shape है, वैसे तीनू sub shell का shape तो कैसा होगा, dumbbell shape नदर, lower shape होगा, इसी तरीके से, अगर मैं बात करूँ D sub shell की अगर मैं बात करूँ तो D sub shell के अंदर 5 orbital होते हैं कितनों होंगे 5 orbital और सभी का shape जो होगा वो double double होगा ठीक है और last F sub shell की अगर हम बात करें तो F sub shell की अगर हम बात करें तो F sub shell के अंदर कितनों होते हैं 7 orbital तो यह आपने सर कैसे decide करा कि इसमें 1 होगा 2 होगा 3 होगा तो यह experimentally determined किया गया है और यह आपको याद रखना है S sub shell है तो उसमें एक ही orbital होगा जो shape sub shell का है वही orbital का होगा फिर difference क्या होगा हम देखते हुए P sub shell है तो उसमें कितने होगे 3 orbital होगे जो shape sub shell का है वही किसका होगा orbital का होगा D sub shell है तो उसमें कितने होगे 5 orbital होगे सभी का double double shape होगा और F sub shell है तो उसमें कितने होगे 7 shape की तो जैसमें में बात ही नहीं तो ध्यान दोगे तो S sub shell में 1 P में 3 फिर 5 और नमबर चल रहा है नहीं one three five और seven तो sub shell के अंदर कोई सब प्याइब उसमें हो उसमें जो orbital होगे और नमबर में आपको मिलेगे S में one होता है P में 3 होता है D में 5 होता है और F में 7 होते है अब यह जो हमने यह तो देख लिए कि कितने नमबर off sub shell होते है अब यहां पर हम बात करते हैं कि कैसे यह दिखते हैं और कैसे पहले सब से पहले है, हमने बोला सब शेल के अंदर क्या होगा एखी ओरबिटल होगा है, one orbital होता है जासा कि यह इसको मैंने क्या बोला spherical यह orbital की भी शेप क्या रेगी यही रेगी फिर P sub shell की अगर हम बात करें तो पी सबशेल में हमने क्या बुला कितने होंगे तीन ओर्बिटल होंगे पी सब शेल के अंदर क्या होगा तीन ऑर्बिटल होंगे और हर एक का शेप कैसा होगा हर एक का शेप होगा डंबल शेप डंबल शेप अब डंबल शेप है तो फिर कैसे पता लगा है कि तीन ऑर्बिटल था तब तो ठीक है एक इस पहरी का लेगा तो ध्यान रखना तीन जो होते हैं तीन की शेप की मैं अब यहाँ पर बात कर रहा हूँ तो तीन इसमें सबशेल होते हैं जो पी सबशेल उसमें तीन ऑर्बिटल होते हैं कौन-कौन से होते हैं पहला होता है पी एक्स ऑर्बिटल दूसरा होता है पी वाई ऑर्बिटल और तीसरा होता है पी जड ऑर्बिटल अब इसमें डिफ्रेंस क्या पी एक्स पी पी जड मे तो यह तो इनकी नाम, तीन और्बिटल को डिफ्रेंशेट कर सकते हैं कैसे, P सब शेल के अंदर तीन और्बिटल होते हैं, उनके नाम है, PX, PY और PZ, यह क्या लिखे हैं मैंने, और्बिटल की नाम लिखे हैं, अब इसमें मैं बात कर रहाँ कि इनका शेप कैसा होगा, तो मैंने फिर से बोला कि शेप तो सबका कैसा होगा, शेप तो सबका, डंबल शेप ही होगा, तो 3D के अंदर हमें पता है, X, Y और Z-Axis होती है, तीक है, इसको मैंने बोला X, क्योंकि मैंने वाला सबी, उसमें होगे 3D में, और यह होगा Z, तो X का मतलब यह Axis से मुझे बता लगा, अगर यह जो डंबल शेप है, यह X Axis के along मन रहा है, इस तरीके से, तो इसको मैंने क्या बोल जाए है, यह X Axis है, इधर क्या बोल जाए है, इसको Y है और Z, तो X Axis के along यह Dumble होता है, तो मैं इसको बोलता हूँ PX, अगर यह Dumble Shape Y Axis के along होता है, इस तरीके से, तो मैं इसको क्या बोल देता हूँ, PY Orbital बोल दूँगा, यह तो यहाँ पर Y Axis के along होगा, तो मैं इसको क्या बोल दूँगा, PY, तो यह Y Axis के along होगा, तो इसको मैं बोल और इसी तरीके से अगर Z-axis के अलोंग होगा तो थोड़ा सा इस तरीके से तो थोड़ा सा Z-axis के अलोंग मैंने बनाने कोशिश करें इसको तो जैसे यह तो हो जाएगा यह हो गया Z-axis और यह हो गया सोरी यह होगा Z-axis ठीक है यह X यह Y और यह Z कैसे मतलब यह जो डंबल शेप यह डंबल शेप का यह जो पॉइंट यह और यह पूरी जो लाइन यह इसके अलोंग यह X-axis आ रही है तो यह PX के लाएगा य-axis के लॉग बनाओगा तो यह PY के लाएगा और Z-axis के लॉग यह बनाओगा तो यह PZ के लाएगा तो हमने बोला था कि शेप तो सबका सेम ही होगा शेप सेम होगा तो फिर कैसे डिफ्रेंशाट करेंगे तो डिपेंड करेगा किस एक्सिस पे वह डंबल बनाओगा तो यह PX और यह PY और और यह PZ इसी तरीके से अगर हम बात करें थर्ड इसका D सब शेल की बात करें तो इसमें कितने होते इसमें हमें मिलते कितने पाच और बिटल की हमें क्या देखना है अब शेप की बात करें वही X Y O Z एक्सिस के लोगा तो इसमें हम डबल डंबल कैसे बनेगा वह हम बात करने वाले तो डबल डंबल कैसे होगा तो वह हम देखने वाले इसका शेप होगा वह कैसा होता है तो यह डबल डंबल यह डबल डंबल शेप होगा अब डबल डंबल शेप होगा तो कैसे कैसे होगा तो इसमें अगर मैं बोलू आक्सेस मैंने पहले बना दिया है कि यह X-axis हो गए और यह Y-axis यह X और Y-axis के उपर उसके अलॉंग ना बनके उनके बीच में इस जरी के यह जजाओ हमने बनाए प्लीच पर यह यह चाह स्कूपर यह पार ही लिए X और Y-axis के बीच में Ministries उन उन पर बनाया लिए तो यह X और Y के बीच में बनाए तो इसका जो नाम होता है जैसे हमने वहां पर तो हम इसको बोलते हैं इस और बाइटल का जो नाम है वो है D कोकि यह D sub shell का है और X Y axis के बीच में वना है तो इसका नाम है D XY जैसे यहाँ P orbital का PX, PY और PZ है वैसे ही यहाँ पी D को कि D sub shell का orbital है तो D लिखा और XY axis के बीच में इसके एक डंबल ये और एक डंबल ये ये पूरा एक डंबल के लाएगा और ये पूरा एक दूसरा डंबल डंबल होगा तो ये D XY के लाएगा तो ऐसे ही ठीके 5 बनते हैं त आपके बार इसको मैंने X मान लिया और इसको मैंने क्या मान लिया Z मान लिया ठीके इसी तरीके से एक बार मैंने यहाँ पर क्या गरा है इसको मतलब 3D में तो पूरा बना नहीं रहा हूँ लेकिन एक बर इसको Y मानने है और एक बर इसको मैंने Z मानने है अब इसमें जो हमारा डंबल बन रहा है यह एक डंबल और यह दूसरा तो इसे तरिके से यहाँ पर भी एक डंबल और यहाँ पर भी एक डंबल यहा var तो अब इसमें क्या थोड़ा सार दिखाने में दिखता थोती ये 3D में तो मैंने क्या करा इसको xy माना वैसे इसको xz मान लिया तो ये जो ऑर्बिटल होगा वो क्या हो जाएगा तो ये थे 3D में तो सारे हैं आप तो सारी का वार उगेए वो कैसे होते है तो जो दो orbital है, उस में से पहला जो orbital है, उसकी मैं बात करता हूँ, फिर से मैं axis बना रहाँ है, फिर से axis बना रहा हूं यहाँ और exit जो मैंने बनाई यह x और यह बनाई यह आपने, अब इस में जो हमारे पास x y, जो orbital होता है, वो इस axis के उपर ही मिलेगा, X-axis को उपर और Y यह पूरा X-axis को उपर आ रहा है एक डंबन और दूसरा axis को उपर आ रहा हूँ Y-axis को उपर आ रहा है इसलिए इसका जो नाम है वो नाम भी ऐसा यह उसको बोला जाता है B X-square-Y-square यह कहीं लोग B X-square-Y-square भी बोलते हैं देखंगे यह हमारे पास चौथा और्बिटल जो लास्ट और्बिटल ले उसकी अगर बात करें तो फिर से मैं एक्सिस बना रहा हूं यहाँ अपकी बार जो यह एक्सिस है यह मैंने बनाई है जैड एक्सिस बनाई है और इसमें जो दो डंबल है, सब में देख रहों कि दो-दो डंबल ना जा रहा है, हमने बोला भी डंबल डंबल शेव, इसमें एक डंबल तो आपको कहा दिखेगा, तो यह Z-axis से मूँ होके, ठीके, मूँ होके, यह जो अब प्लेन बज़, जो Z-axis के परपेंडिकुलर जो प्लेन होगा न, वो होगा XY प्लेन, तो उस XY प्लेन के अंदर यह डंबल डंबल शेव, अपने आपको क्या कर लेता है, रोटेट कर लेता है, और रोटेट करने के तो नहीं इसाँ में होता है, तो दो डंबल सब में होने हैं, सब में तो देखेंगे, इसमें एक तो डंबल है, और दूसरा जो डंबल है, वो क्या होता है, होता है Z-axis पे, लेगिन रेपल्शन की वज़े से वो क्या करेगा, इस XY में में एक सर्कुलर प्लेन का अंदर P sub shell और उसके 3 orbital उनके नाम और shape के बात कर ली और D sub shell उसके 5 orbital उनके नाम और उनकी shape के हमने बात कर ली तो ये basic idea है हमने shell, sub shell और orbital के अब बात करते quantum numbers की तो जो quantum numbers है फिर से detail में atomic structure में थो हम पढ़ेंगी लेकिन एक basic idea हमें लेना भी जरूरी है इसके अंदर ताकि हमें समझ में हम जो क्या पढ़ना चारें इसमें तो पहला quantum number देख रहा principal quantum number इसको n से represent करता है तो actual में ये जो represent करता है ये shell number बताता है तो ये shell number represent करता है और shell number represent कर रहा है तो n की जो value होगी हो कहां से start होती ही 1 से इसके value 1,2,3,4,5 इस तरीके से continue चलती है जो azimuthal quantum मतलब क्या सब तो आगे समझे करता है जन्यव को ये बारे मता रहा है इक तरीके से हमें किसके बारे मत vídeo बीखना है और ये हमने बात भी करी थी कहां से स्टार्ट होती 0, 1, 2, 3, 4, also on एक बात जो इसमें ध्यान रखने वाली है कि L को इस तरीके भी लिखा जाता है कि L की value N-1 से start होती है देख सकतो अगर मैं जब N-1 लिखूँगा तो यहाँ पर 1-1 क्या जाएगा? 0 जब मैं N की value 2 रखूँगा तो 2-1 क्या हो जाएगा? तो 0 और एक 1, तो 0 से start होगी क्योंकि यहाँ पर जो 0 है वो किसको represent कर रहा है? 0 एक्चुल में represent किसको कर रहा है? S-subshell को, ये P-subshell को, ये D-subshell को, ये F को, ये G को, और इस तरीके से थर्ड जो हमारे पास counter number है, वो counter number है, magnetic counter number इसको small m से represent किया जाता है और magnetic counter number पर एक्चुल में हमें बताता है किसके बारे में, orbital के बारे में बताता है ठीके, जिस sequence हमने पड़ा वही उसका मतलब ये Shell के बारे मता रहा है, ये Subshell के बारे मता रहा है, ये Orbital के बारे मता रहा है अब Orbital के बारे में कैसे बताएगा? तो जो m की value होगी न, वो m की value होती है, minus l से, ठीके, 0 तक, फिर 0 से लेके, plus l तक, कहने का मतलब है कि, m की value minus l से लेके, plus l तक होगी, लेकिं integer होने चीए, उसमें include 0 जरूर होना चीए जैसे example के लिए अगर मैं बात करूँ, अगर l की value 0 है, तो m की value तो क्या हो जाएगी? minus 0 तो कुछ होता नहीं, तो जी 0 ही हो जाएगी अगर L की value 1 हो गई है तो मैं क्या लिखूँगा M की value लिखूँगा minus 1 फिर minus 1 के बाद क्या आएगा 0 और 0 के बाद क्या आएगा प्लस 1 अगर L की value 2 आ गई तो M की value क्या लिखूँगा मैं minus 2 minus 1 0 plus 1 and plus 2 तो minus L से का चल रही है प्लस L अब देख दे सकते हूं यहां पर इसी तरीकर से चल लिख देता हूं L के value 3 तो M equals to क्या होगा minus 3 minus 2 minus 1 0 plus 1 plus 2 plus 3 तो अगर ध्यान से अगर आपने notice करा होगा तो M की values कितनी आ रही है वो देख दे यहां से यहां पर M की value आ रही है सिर्फ 1 यहां M की value आ रही 3 तीन value आ रही minus 1 0 यहां M की value कितनी आ रही 5 और यहां M की value कितनी आ रही 7 तो यह जो एक value है यह किसको बता रहा है हमें पता एक ही orbital होता है किसके अंदर L equals to 0 मतलब S sub shell के अंदर तो यह एक orbital की value है फिर L की value 1 है इसका मतलब क्या है M की value आ रही minus 1, 0 और 1 मतलब हमें पता है कि तीन जो value से किसकी है यह orbitals की value है तीन P की orbital जो PX, PY, PZ अब PX को minus 1 दे या PY को 0 दे या PZ को 1 दे ऐसा को fix नहीं किसी को कोई भी value दे सकते है लेकिन हाँ यह ज़रूर fix हो गया है कि जो तीन values है इसमें से एक PX के लिए एक PY के लिए एक PZ के लिए सेम M की value जो 5 values है यह 5 value किसको represent कर रहा है D के 5 orbital को DXY, DYZ, DZX, DXSquare, DashYSquare और DZSquare तेकि किसी की भी value हो सकते है लेकिन ही 5 इसी तरीके से F की 7 values होती है Last spin quantum number जो है spin quantum number को small s से represent किया जाता है spin quantum number को small s से represent किया जाता है और इसकी 2 ही value होती है या तो either plus half लिखे जाती है इसकी value या फिर minus half या तो plus half होगी इसकी value या फिर minus half होगी plus half और minus half होता क्या है actual में ये क्या बताता है कि electron एक orbital के अंदर maximum दो electron हो सकते हैं एक orbital के अंदर कितना होते हैं मैंने बता ना जैसे ये orbital है last में और orbital के अंदर क्या होता है electron होते हैं अब जो electron होंगे एक orbital के अंदर एक orbital के अंदर कितना होंगे maximum 2 electron होंगे maximum कितना होंगे? दो electron तो एक electron में एक electron भी हो सकता है, दो भी हो सकता है, जीरो भी हो सकता है लेकिन 3, 4, 5 ये कभी possible नहीं है, एक orbital में 0 electron भी हो सकते हैं, एक orbital में एक electron भी हो सकता है, एक orbital में 2 electron तो maximum 2 electron हो सकता है अगर ये 2 electron है, तो इन 2 electron को कैसे represent करें तो उनका एक spin होता है spin मतलब electron गी orbital के अंदर क्या होता है rotate करता है कैसे जैसे मैं गोना हूँ sun के around planets rotate कर रहे हैं तो वो तो क्या हुआ nucleus के around क्या हुआ हमारे पास nucleus के around क्या हुआ electron rotate कर रहे हैं अब हमें पता है कि जैसे sun के around planet रोटेट कर रहे है तो प्लेट भी अपने एक्सिस पे भी रोटेट करते हैं जैसे अर्थ अपने एक्सिस पे भी रोटेट करते हैं तो रोटेट करने की दो पॉसिबलिटी है या तो क्या होगा clockwise रोटेट होगा या फिर anti-clockwise अगर क्लोकवाइज रोटेट हो रहा है तो उसके लिए अलग नोटेशन देना पड़ेगा एंटी क्लोकवाइज हो रहा है तो यहां पर प्लस हाफ और माइनस हाफ उसके रोटेशन को ही बताता है अब यह फिर से कोई अगर मैंने प्लस हाफ को एंटी क्लोकवाइज माल लिया तो माइनस आपको अपने क्लोकवाइज मालूगा और वाइस वर्सा तो फिक्स नहीं है जैसे मैंने वोला इन में से यह और्बिटल की वैल्यू भी फिक्स नहीं तो यह स्पिन क्वांटन नंबर क्या है इलक्ट्रॉ उनकी रोटेशन को बताता हूँ अपने एक्सिस में कैसे रोटेट कर रहा है या एंटी क्लोकवाइज रोटेट कर रहा है तो यह चार क्वांटन नंबर है तो इस्पिन क्वांटन नंबर की दो ही वैल्यूस पॉसिबल है और इनक्या मतलब क्या है वह मैंने आपको समझा तो ओवरॉल एक बेसिक आइडियल है आजके लेक्टर में हमने शेल, सब शेल, और्बिटल, उनके शेप्स के बारे में, उनके नंबर्स के बारे में उनके वैल्यूस के बारे में और कॉंटम नंबर्स के बारे में तो एक बार फिर से ध्यान से लेक्टर को सुन लेना और स तो भी आपको लगे कि कही डाउट आ रहा है तो फिर से रिवैंट करके सुने हैं इसको लेज़ें ठीक है ओके थैंक यू कि लेज़ें